हाय मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, अपनी लाइफ में मस्त होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आज फिर आप सभी के लिए एक नई वीडियो लेकर के आई हूँ, एक नई रेमेडी लेकर के आई हूँ। जी हाँ, आप भी चाहते हैं ना कि आपकी स्किन टोन लाइट हो जाए, आपका जो कलर वो फेयर हो जाए, उस पर एक चमक आ जाए और आपकी स्किन पे जो भी काले दाग धब्बे हैं वो जड़ से ख़त्म हो जाए, आपकी स्किन हेल्दी हो जाए, स्पॉटलेस हो जाए, बिना मेकअप के ही आपकी स्किन ग्लो करती रहे। जी हाँ, सबकी नज़रें आप पे हों, सब आपसे पूछें कि आप कौन सा फेस पैक लगाते हो जो आपका कलर फेयर होता चला जा रहा है। जी हाँ, तो आप सभी से मैं ये कहना चाहूँगी कि आपका कलर चाहे जैसा भी हो, आप गोरे हो, आपका कलर डार्क हो या लाइट हो, आप कभी कोई भी रेमेडी अपनी स्किन पे लगा रहे हो तो ये सोच के कभी ना लगाया करो हमें गोरा होना है, हमें अपने कलर को फेयर करना है। आपको ये सोचना चाहिए कि हमारी जो स्किन हो स्पॉटलेस हो, बेदाग हो, दाग धब्बे ना हो, हेल्दी हो, झुर्रियाँ ना हो, छाइयाँ ना हो, Pigmentation ना हो। जब आपकी स्किन पे ये सारी प्रॉब्लम नहीं होगी तो आपकी स्किन सबसे ज़्यादा हेल्दी मानी जाएगी। आपकी स्किन की सभी तारीफ़ करेंगे, उस स्किन की नहीं करेंगे जिसका कलर फेयर है और उसमें दाग धब्बे हैं, छाइयाँ हैं। तो आज की जो रेमेडी है वो तो कलर फेयर करेगी, बट आपकी स्किन की प्रॉब्लम को भी दूर करेगी। 7 डे चैलेंज करते हैं, अगर आपने इस रेमेडी को लगा लिया तो आपकी स्किन टोन पे चेंज आने लगेगा, आपकी स्किन लाइट होने लगेगी और चमक भी आ जाएगी। तो चलिए फटाफट चलते हैं किचन में, इस रेमेडी को बना लेते हैं। इससे पहले मैं, और आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके जाइएगा अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, बेल आइकन को भी प्रेस करके जाइएगा जिससे आपको नए नए वीडियो देखने को मिले। और कोई भी क्वेश्चन या कोई भी जानकारी आपको मेरे से लेनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए, मेरी आईडी है बबीता राज के नाम से, ठीक है। तो चलिए
तो चलिए सबसे पहले फेस को हम डीप क्लीन करते हैं। हमने फेस वॉश यहाँ पे किया है, मतलब मैंने, उसके बाद मैंने फ्रेश एलोवेरा प्लांट लिया है, उसे धुल के साफ़ कर लिया है। एक छोटा सा पीस मैंने कट किया है, ऊपर वाली स्किन हटा दी है और उसमें दो तीन कट मारे हैं। कट मारने के बाद मैंने इसमें हनी मिक्स किया है, हाफ स्पून। जी हाँ, इसके बाद क्या करना है, जिस तरीके से मैं पूरे फेस पे सर्कुलेशन मोशन में मसाज कर रही हूँ उसी तरीके से आपको भी पूरे फेस पे सर्कुलेशन मोशन में मसाज करना है।
इससे क्या होगा, आपकी स्किन हील होगी, हाइड्रेट होगी, क्योंकि एलोवेरा जेल में बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं, एंटीऑक्सीडेंट गुण पाया जाता है, जो स्किन को चमकदार बनाता है, स्पॉटलेस बनाता है, स्किन को हील करता है, लचीला बनाता है, हर तरह के दाग धब्बों को दूर करता है और शहद हमारी स्किन की रंगत को निखारता है। तो ये स्टेप अगर आप डेली अपनी स्किन पे फॉलो कर रहे हो तो आपकी स्किन हेल्दी भी रहेगी और हर तरह की स्किन की प्रॉब्लम से दूर रहेगी, आपकी स्किन चमकती रहेगी, आपकी स्किन पे एक नेचुरल ग्लो बना रहेगा। और ये स्टेप करने के बाद जब हम फेस पैक लगाएंगे तो आपकी स्किन बहुत ज़्यादा, मतलब आप कह सकते हो हद पार कर देगी, आपकी स्किन इतनी ज़्यादा निखर आएगी, हर तरह की स्किन प्रॉब्लम को दूर कर देगी। बट अगर आपकी स्किन को सूट नहीं करता है तो आप इसे अप्लाई ना कीजिएगा। तो यहाँ देखिए मैंने मसाज कर लिया था, फाइव मिनट के लिए मैंने लगा के छोड़ दिया था। उसके बाद मैं यहाँ पे कॉटन के कपड़े को डिप किया पानी में, पूरे फेस को अच्छे से क्लीन कर लिया। और क्लीन करने के बाद आप देख सकते हो फेस पे एक अलग सी चमक आ गई है। तो डेली करेंगे तो क्या मैजिक होगा वो तो आप समझ ही सकते हैं। अब हम जो फेस पैक बनाएंगे, इस फेस पैक को बनाने के लिए हमें एक आलू चाहिए। जी हाँ, ये आलू आपकी स्किन पे जिद्दी छाइयाँ जो हैं उसे भी दूर करती है, रंगत को भी फेयर करती है, क्योंकि आलू में बहुत सारे पोषक तत्व तो पाए ही जाते हैं, बट इसमें ब्लीचिंग एजेंटा भी कहते हैं, स्किन को ब्लीच करता है ये आलू, रंगत को फेयर कर देता है। तो आपको आलू के छिलके हटा लेने हैं इस तरीके से, जिस तरीके से मैं बता रही हूँ। और इसके बाद आपको आलू का पानी निकालना है। तो मैं यहाँ आलू को क्रैश कर रही हूँ, कद्दूकस कर रही हूँ, जो भी आप कहते हो उस तरीके से मैं निकाल रही हूँ। आपको जिस तरीके से इजी लगे आपको आलू का पानी निकालना है। आप चाहो तो आलू की छोटी-छोटी पीस कट कीजिएगा, मिक्सर में डाल के ग्राइंड कीजिएगा और निचोड़ के इसका पानी आप निकाल लीजिएगा, ठीक है। और आपकी आंखों के नीचे डार्क सर्कल की प्रॉब्लम है, काले घेरे हो चुके हैं, ये प्रॉब्लम भी ये आलू दूर कर देता है। आपकी स्किन टैन हो चुकी है, सनबर्न की प्रॉब्लम है, तो ये सारी प्रॉब्लम इस आलू के अंदर है। मतलब प्रॉब्लम है नहीं, प्रॉब्लम को दूर करने की ताकत है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मैंने आलू को कद्दूकस कर लिया है। अब इसे मैं कपड़े में या छन्नी में रख के जिस तरीके से आपको इजी लगे निचोड़ के इसका सारा पानी निकाल लीजिए। आप सब बहुत अच्छी तरीके से जानते होंगे, जैसे हम आलू के पानी को दो से तीन मिनट के लिए छोड़ देते हैं, आलू का पानी काला पड़ जाता है। जी हाँ, तो आपको इस रेमेडी बनाने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। आपका आलू का पानी काला ना पड़े इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसमें आपको लेमन जूस कम से कम हाफ स्पून डाल के मिक्स कर देना है। जी हाँ, और जैसे आप लेमन जूस इस आलू के पानी में डालोगे और आप इसे 10 से 15-20 मिनट भी रख दोगे, ये आलू का पानी काला नहीं पड़ने वाला है।
क्योंकि नींबू में ब्लीचिंग एजेंटा पाया जाता है जो हमारे स्किन से कालेपन को हटाता है, गंदगी को काटता है। जी हाँ, आप समझ गए। इसके बाद आपको क्या करना है, एक टमाटर लेना है छोटे साइज का, रेड कलर का, और ये टमाटर आपकी स्किन की ओपन स्पॉट्स की प्रॉब्लम को दूर करके आपकी रंगत को निखार देता है, आपकी स्किन को स्पॉटलेस बना देता है। आपकी स्किन पे जो एक्स्ट्रा ऑयल आता है उसे कम करता है, आपके ओपन स्पॉट्स बहुत बड़े हो चुके हैं वो प्रॉब्लम दूर करता है। तो आपको टमाटर का पेस्ट लेना है, जिस तरीके से आपको इजी लगे आप टमाटर का पेस्ट बना लीजिए। और मुझे तो ये तरीका बहुत ही इजी लगता है, तो इस तरीके से मैं टमाटर का पेस्ट निकाल लेती हूँ। और टमाटर में Skin whitening प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है, स्किन को टाइट करने की प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है, एंटी एजिंग गुण भी टमाटर में पाया जाता है। अब क्या करना है आपको, इस टमाटर के पेस्ट में आपने जो आलू का पानी निकाल के रखा है, पोटैटो जूस, दो बड़े चम्मच, वो ऐड कर देना है, डाल देना है। जी हाँ, और ये आलू के पानी को निकाले मुझे दस मिनट हो चुके थे। देखिए आलू का पानी काला नहीं पड़ा था। अब क्या करना है आपको, यहाँ पे आपको लेना है ड्राई मिल्क पाउडर, सूखा दूध। जी हाँ, आपको लिक्विड वाला दूध नहीं लेना है, आपको सूखा दूध लेना है। और ये आपको लेना है वन स्पून। ये दूध आपकी स्किन की काया पलट देगा, आपके चेहरे पे एक अलग सा ग्लो ला देगा, आपकी स्किन को स्मूथ बना देगा। जी हाँ, तो आपको यहाँ लिक्विड दूध नहीं चाहिए, क्योंकि जब आप इस रेमेडी को बनाओगे तो थिक रेमेडी बनानी है, क्योंकि इसमें कुछ चीज़ें और भी मिक्स करनी है। तो चलिए इसे भी अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद यहाँ पे अब मैं जो ऐड करने जा रही हूँ वो ले रही हूँ वन स्पून चावल का आटा। जी हाँ, चावल का आटा हमारे स्किन को टाइट करेगा, ग्लास स्किन बनाएगा, रंग को फेयर करेगा। इसे डाल के अच्छे से मिक्स कीजिए। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप यहाँ पे वन स्पून बेसन लोगे। जी हाँ, और आपके चेहरे पे मुहासे पिंपल्स हैं, एक्स्ट्रा ऑयल बहुत ज़्यादा आपकी स्किन पे आता है, तो आप यहाँ पे लोगे मुल्तानी मिट्टी वन स्पून। तो हम यहाँ पे मुल्तानी मिट्टी भी मिक्स करने जा रहे हैं। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप इसे स्किप कर दीजिएगा। और आप मुल्तानी मिट्टी के भी फ़ायदे उठाना चाहते हो तो मैं बताऊंगी इसमें आप क्या मिक्स करके लगाओगे। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप यहाँ पे ग्लिसरीन दो से तीन ड्रॉप डाल सकते हो, नहीं तो आप coconut oil half spoon add कर सकते हो। जी हाँ, इसे भी डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सारी चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। इस रेमेडी को आप बना के स्टोर भी कर सकते हो दो से तीन दिन के लिए एयर टाइट कंटेनर में। जी हाँ, हवा पास नहीं होनी चाहिए। अब यहाँ पे मैंने चुटकी भर कस्तूरी हल्दी मिक्स कर दी है, इसे भी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हल्दी के बिना कोई रेमेडी बनती ही नहीं है। <laughs> जी हाँ, तो चलिए सारी चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं। लास्ट में मैं यहाँ पे हाफ स्पून लेमन जूस और भी मिक्स कर रही हूँ। ये लेमन जूस वही मिक्स करेंगे जिनकी स्किन ऑयली है, बहुत ज़्यादा मुहासे आते हैं, एक्स्ट्रा ऑयल आता है। नहीं आपकी स्किन ऑयली है तो आप इसे स्किप कीजिएगा, फ्रिज में रख दीजिएगा। फर्स्ट स्टेप आपने फॉलो कर लिया है। दूसरे स्टेप में आपको ये फेस पैक पूरे फेस पे लगाना है, नेक पे लगाना है। आपकी स्किन टैन हो चुकी है, कालापन है, छाइयाँ हैं, झुर्रियाँ, तो ये रेमेडी आपकी स्किन की सभी प्रॉब्लम को दूर करके आपकी स्किन को स्पॉटलेस, लाइट, ब्राइट, टाइट बनाने वाली है। जी हाँ, नेक पे भी लगाइएगा। पहली बार लगा रहे हैं तो पैच टेस्ट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि सबको हर चीज़ सूट नहीं करता है, सबकी स्किन अलग होती है। जी हाँ, और आप कहीं शादी पार्टी में जा रहे हो तो इस रेमेडी को आप लगा के जाओगे तो आपकी स्किन पे फेशियल से ज़्यादा निखार आने वाला है। और एक बात और ध्यान दीजिएगा, सेवन डे आपको कंटिन्यू लगाना है, लगातार लगाना है। उसके बाद इस रेमेडी को आपको वीक में सिर्फ दो से तीन बार ही लगाना है। जी हाँ, ज़्यादा नहीं लगाना है। और अगर आपकी स्किन पे रशेस होने लग रहे हैं पहली बार में ही, तो आप इस रेमेडी का यूज बिल्कुल भी नहीं करेंगे। तो इसे मैं लगा के छोड़ दी हूँ चालीस मिनट के लिए। चालीस मिनट के बाद मैं इसे हटा के दिखाती हूँ। यहाँ देखिए, चालीस मिनट के बाद ये फेस पैक पूरी तरीके से सूख चुका है। तो हटाने का तरीका वही पुराना तरीका होगा, पानी में कपड़े को डिप कीजिए कॉटन के, निचोड़िए और पूरे फेस को अच्छे से क्लीन कीजिए। इससे आपकी डेड स्किन भी निकलेगी, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स भी निकल गए। और फेस को नॉर्मल पानी से क्लीन कीजिए, उस पर कोई भी साबुन या फेस वॉश का यूज नहीं करना है। चार से पाँच घंटे के बाद करना है। अच्छा सा मॉइस्चराइज़र लगाइए, फिर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलते हूँ, फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो।